नमस्कार दोस्तों, मैं dr gajendraa vyas, आपका दोस्त, आपका कोच, आज इस वीडियो में स्वागत करता हूं। तो यह है हमारी एक सीरीज, उस सीरीज का पहला वीडियो Self-Love के ऊपर। तो Self-Love हमारी लाइफ में क्यों जरूरी है और क्या इंपॉर्टेंस रखता है, इसी को लेके आज पहला वीडियो हम लेकर आए हैं। तो यदि आप आज इस चैनल पर नए आए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और पांच दोस्तों के साथ तुरंत शेयर कर दीजिए। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने वाले हैं जो कि है Self-Love. क्या आप जानते हैं कि खुद से प्यार करना क्यों जरूरी है और Self-Love वास्तव में क्या होता है? चलिए इस वीडियो में हम सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। पहला सवाल है, Self-Love क्या है? Self-Love का मतलब है खुद को एक्सेप्ट करना, अपने आप को इंपॉर्टेंस देना और अपनी खुद की देखभाल करना। यह सिर्फ खुद को स्पा या पार्लर में ले जाकर कोई वीआईपी ट्रीटमेंट देना या खुद के लिए महंगे गिफ्ट खरीदना ही नहीं है। Self-Love का असली मतलब होता है खुद की इज्जत करना, अपनी गलतियों को माफ कर देना और अपने आप को वैसा ही प्यार देना जैसा कि आप दूसरों को देने के लिए तैयार रहते हैं। Self-Love क्यों महत्वपूर्ण है? अब हम बात करते हैं कि Self-Love क्यों महत्वपूर्ण है। इसके बिना हम अपनी मानसिकता और भावनात्मक सेहत को नुकसान पहुंचा सकते हैं। चलिए इसके कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर नजर डालते हैं। पहला, आपके आत्मसम्मान में वृद्धि। जब आप खुद से प्यार करते हैं तो आपका आत्मसम्मान बढ़ने लगता है। आप अपने आप पर विश्वास करना शुरू कर देते हैं और अपनी क्षमताओं को पहचानते हैं। आपकी प्रोडक्टिविटी अचानक से बढ़ जाती है। दूसरा, बेहतर मेंटल हेल्थ। तो जब आप Self-Love आपका तनाव, चिंता, डिप्रेशन को कम करने में मदद करता है। यह आपको एक संतुलित और खुशहाल जीवन जीने में मदद करता है, जिससे आपके साथ-साथ आपके सराउंडिंग के लोग भी खुशहाल महसूस होने लगते हैं। तीसरा, बेहतर रिश्ते। जब आप खुद से प्यार करते हैं तो आप एक दूसरों के साथ भी बेहतर रिश्ते बना सकते हैं। आप दूसरों से सही तरीके से जुड़ाव महसूस करते हैं, सकारात्मक संबंधों का निर्माण करते हैं। तो इस तरह से हमने यह देखा कि Self-Love आपके सेल्फ रेस्पेक्ट में वृद्धि करता है, आपकी मेंटल हेल्थ को अच्छा करता है, आपके रिश्तों को बेहतर करता है। अगला सवाल आता है कि Self-Love को कैसे अपनाया जाए, हाउ। तो अब सवाल यह है कि हम Self-Love को अपने जीवन में कैसे शामिल कर सकते हैं। चलिए कुछ टिप्स है, कुछ तरीके हैं, कुछ उपाय हैं जो कि बहुत ही असरकारक है, उनके बारे में जानते हैं। पहला, पॉजिटिव अफर्मेशंस।
जब भी आप सुबह उठे तो अपने आप से कहें, मैं काबिल हूं, मैं भाग्यशाली हूं, मैं काबिल हूं, मैं भाग्यशाली हूं, मैं योग्य हूं, मैं खुद से प्यार करता हूं, मैं खुद से प्यार करता हूं, मैं जैसा भी हूं वैसा खुद को पूरी तरह से एक्सेप्ट करता हूं। इस तरह जब आप अपने सुबह की शुरुआत पॉजिटिव अफर्मेशन से करते हैं तो आपका Self-Love हाई हो जाता है। दूसरा, सेल्फ केयर की एक रूटीन बनाएं आप कि अपने लिए थोड़ा सा मी टाइम निकालें। जो 24 आवर्स हैं उसमें से अपने लिए थोड़ा सा समय निकालें। चाहे तो आप कोई किताब पढ़ लें, आप कोई मनपसंद संगीत सुन सकते हैं, आप योग कर सकते हैं, अपनी कसरत कर सकते हैं। अपने आप को वह समय दीजिए जिसकी जरूरत आपको आपसे है। तीसरी टेक्निक की हम बात करते हैं, हेल्दी बाउंड्रीज। बाउंड्रीज मतलब क्या होता है कि जब आप आपका मी टाइम लेते हैं तो मी मी टाइम को आप एक दायरे में जरूर उसको लिमिट कर दें जिससे कि आपका मी टाइम कोई छीन न सके। अपने व्यक्तिगत और प्रोफेशनल जीवन में हेल्दी बाउंड्रीज को तय करें, यह जानें कि कब किस बात पे किससे ना करना है, कब हमें खुद के लिए खुद के टाइम को हमें यूटिलाइज करना है। इसलिए हेल्दी बाउंड्रीज बनाएं, ना कहना सीखें। इसी तारतम्य में चौथी और बहुत ही महत्वपूर्ण टेक्निक है ध्यान, मेडिटेशन। ध्यान करें, अपने अंदर के विचारों को समझने की कोशिश करें। आ, यह आपके मानसिक और भावनात्मक स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित हो सकता है। आज कई सारे ऐसे टूल्स हैं आपके पास जिससे आप घर बैठे ऑनलाइन मोबाइल से ध्यान कर सकते हैं। उनका उपयोग करें और अपने शरीर को अपने मन से जोड़ें और ध्यान करें। लव को इंक्रीज करने का चौथा पॉइंट क्या हो सकता है, वह है खुद से तुलना करना बंद करें। एक और महत्वपूर्ण बिंदु आता है कि दूसरों से अपनी तुलना नहीं करना चाहिए। हर इंसान की एक अपनी जर्नी होती है। अपने आप को दूसरों से तुलना करके हम अपनी खुशी को कम कर देते हैं। खुद को वैसे ही एक्सेप्ट करें जैसे कि आप हैं। आप अपनी खूबियों को पहचानें और उनको निखार भी सकते हैं। Self-Love और रिलेशन 5 पॉइंट। Self-Love का सबसे बड़ा एडवांटेज है यह आपके रिश्तों में सुधार लाएगा। यह आपका आपके साथ जो रिश्ता है उसको मधुर बनाएगा, प्रगाढ़ बनाएगा। और जब आप खुद से प्यार करना शुरू करते हैं तो आप दूसरों से भी बेहतर तरीके से प्यार कर सकते हैं और उनके साथ स्वस्थ मजबूत रिश्ते बना सकते हैं। टूल्स एंड टेक्निक। आखिरी में कुछ संसाधन और टेक्निक ऐसी है जो आपको Self-Love को बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। जैसे कि आप कोई बुक्स ऐसी पढ़ सकते हैं जो self help में आपको प्रोत्साहित करे। मैं इस डिस्क्रिप्शन में आपको बुक के कुछ लिंक शेयर कर दूंगा, वहां से आप पढ़ सकते हैं।
देख सकते हैं, कुछ पॉडकास्ट का उपयोग कर सकते हैं, कुछ एप्लीकेशन आजकल आ गए हैं जो मेडिटेशन और माइंडफुलनेस को प्रोत्साहित करते हैं, जैसे कि मैं खुद यूज करता हूँ कुकू एफएम। वहां पर self help से रिलेटेड कई सारी ऑडियो बुक आप सुन सकते हैं, गाइडेड मेडिटेशन कर सकते हैं। यदि आप भी उसका लाभ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, उससे ऐप को इंस्टॉल करके आप उसका लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों, यह था हमारा आज का वीडियो self love के ऊपर। उम्मीद है कि आपको यह जानकारी उपयोगी लगी होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसको लाइक जरूर कर दें, चार दोस्तों के साथ तुरंत शेयर कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। साथ ही कमेंट करके हमें बताएं कि आपके लिए self love का मतलब क्या है और आप अपने जीवन में इसे कैसे अपनाते हैं। हम आपके विचारों को जानने के लिए बेहद उत्सुक हैं। सारे कमेंट्स को हम देखते हैं। तो तुरंत वीडियो को लाइक करने के बाद तुरंत कमेंट में बताएं कि आप इनमें से कौन सी टेक्निक को यूज करते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं सीरीज के अगले वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू, थैंक यू।